हलो दोस्तो नमस्ते कैसे हो आप लोग उम्मीद करते हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ दोस्तो आज का ब्लोग में मैं आप लोगों को अपना घर दिखाऊंगी जहां पे मैं रहती हूँ तो आप लोग बने रहें दोस्तो मेरा वीडियो में तो कि देखिए दोस्तों यह हमारा मुर्गी का घर यहां पर हम लोग मुर्गियों को रखते हैं क्योंकि हमारे यहां बहुत सारा मुर्गिया हैं तो हम लोग उसके लिए एक घर बनाए हैं देखिए यहां पर हम लोग रखते हैं उस्तों हमारे गाउं सेड ऐसा बास को काट के र देखिए दोस्तों ये है हमारा देवता घर और यहां पर कोई नहीं जाते है और मैं भी आज तक नहीं देखी हूँ घर अंदर को और अगर जाते है तो घर की लोग ही जाते है दोस्तों और इधर मतलब जंगल छेत्र में ऐसा ही बनाया जाता है मतलब ऐसे देवता घर को अलग जगह पर बनाया जाता है जहां पर कोई और दूसरा मत जाये करके तो देखिए दोस्तों ये है हमारा छोटा सा घर ऐसे दीखने में तो छोटा सा दीख रहा है लेकिन हमारे लिए बहुत बड़ा है दोस्तों देखिए दोस्तों ये हमारे घर क का दर्वाजा जहां से हम लोग घर अंदर जाते हैं और यह है हमारा रूम जहां पर हम लोग रहते हैं देख लीजिए इधर उदर विखरा पड़ा है देखिये दोस्तों यह है हमारा हाल जहां पर हम लोग बैठते हैं और इधर मेरी मम्मी सोती है और इधर मेरी बेटी जूला में सो रही है और अगर वो उट जाएगी तो मैं ब्लोग भी नहीं बना पाऊंगी दोस्तों और अभी दवस्तों रही है देखिए दोस्तों ये है अपना टिवी वाला हाल यहां पर हम लोग बैट के टिवी देखते हैं सभी लोग और इधर है अपना देवता रूम दोस्तों इधर थोड़ा अंदेरा है देख लिजिए फिर भी थोड़ा थोड़ा दीकरा है आप लोग इधर हुजा करते हैं रोज सांप को दिया जलाते हैं ये अपना देवता रूमा ये भी इधर है दोस्तों अपना कीचान छोटा सब देख लिजिए देख लिजिए यह बरतन जाने यहां पर हम लोग बरतन को रखते हैं और इधर कैसे दोस्तों यहां पर भी खाना बनाते हैं कि यह दोस्तों इधर टीन में खाना है हम लोग टीन बोलते हैं इसको जिसमें हम लोग खाना बनाते हैं और यह कड़ाई कड़ाई में भिंडी सब्जी है सुबह बनाए हो लाए ठाड़ा हो गया है और इधर इधर भी कीचन है दोस्तों देख लीजिए क्योंकि गाव में ऐसा ही बनाते हैं छत्री जैसा खाना बनाने के लिए रूम तो दोस्तों आप लोगों को मेरा घर कैसा लगा कमेंड में बता कर दोस्तों में आप लोगों को एक बाद बताना चाहती हूं कि मैं एक काव से हूं तो मैं फूर सपोर्ट कीजिए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए बाई बाई